आज, हम सामाजिक सुधार और समानता के प्रतीक, दूरदर्शी जोतिबा फुले को उनके जनम दिन पर नमन करते हैं. जाती या लिंक की परवा किये बिना सभी के लिए शिक्षा के प्रती जोतिबा फुले का अटूर्ट समर्पन हमें प्रेरित करता रहता है. उन्होंने दमनकारी मांदंडों को चुनोती दी और हाशिये पर पड़े लोगों के अधिकारों की अथक वकालत की. इस विशेश दिन पर हम समाज पर जोतिबा फुले के गहरे प्रभाव पर विचार करते हैं और शिक्षा और सामाजिक म्याई के माध्यम से सर्शक्तिकरण के उनके आदर्शों के प्रती अपनी प्रतिबधता की पुष्टी करते हैं. उनकी विरासत हमें याद दिलाती है. की साहस, करुणा और अटूट डिल संकल्प के माध्यम से परिवर्तन संभव है. जियोतिराव गोविंद्राव फुले, जिन्हें जियोतिबा फुले के नाम से जाना जाता है, एक दूरदर्शी समाज सुधारक, विचारक और कारे करत जिन्होंने 19-वी सदी के भारत में हाशिये पर रहने वाले समुधायों के उत्थान में महत्वपून योगदान दिया. उनका जन्म 11 अप्रेल 1827 को पुने, महराष्ट्रा में माली जाती के एक परिवार में हुआ था, जिसे समाज में प्रचलित परदानुक्रमित जाती व पुनी के कारण औप्चारिक, शिक्षा तक सीमित पहुच का सामना करने के बावजूद, फुले ने बड़े पैमाने पर स्वर शिक्षा प्राप्त की और समाज में प्रचलित सामाजिक मुद्दों और अन्याय की गहरी समझ विक्सित की, अपने स्वयम के अनुभवों और पीवितों की दुर्दशा के प्रती सहानुभूती की भावना से प्रेरत होकर, जियोतिबा फुले ने अपना जीवन जाती आधारित सामाजिक सम्रचना को चुनौती देने और नश्ट करने के लिए समर्पित कर दिया, उन्होंने शिक्षा को सशक्तिकरण और सामाजिक प और शिक्षा में लेंगिक समानता की वकालत करते हुए पुने में लड़कियों के लिए पहला स्कूल खोला, जियोतिबा फुले की, सक्रियता शिक्षा से परे तक फैली, उन्होंने 1873 में सतिर्शोधक समाज अर्थात सतिर धूमने वाले का समाज की स्थापना की, जो सामा जिक समानता, तरकसंगत सोच और मानफतावाद को बढ़ावा देने के लिए एक मंच बन गया। सतिर्शोधक समाज ने भारतिय समाज में प्रचलित जाती आधारत भेदभाव, अस्प्रिशिता और अन्य दमनकारी प्रथाओं को खत्म करने की मान की, फुले के लेख और भाशन जाती व्यवस्था द्वारा जारी अन्याई को स्पष्ट करने में प्रभावशाली थे। उन्होंने मराठी में कई उलेख मियर अचनाय लिखी, जिन में गुलाम गिरी शामल है, जिसमें ब्राहमनवादी वर्चस्व की आलोचना की गई और उत्पीड़े जातियो की मुक्ती की वकालत की गई, जियोतिबा फुले के महत्वपूर्न योगदानों में से एक उनका महिलाओं के सरशक्तिकरन पर जोड़ देना था, वह महिलाओं के अधिकारों और लेंगिक समानता के भी कर्टर समर्थक थे, वह महिलाओं की शिक्षा में विश्वास करते थ और विद्वा पुनर विवाह और बाल विवाह उनमूलन की पहल का सक्रिय समर्थन करते थे, जो उस समय भारतिय समाज में वर्जित था, उनकी पत्मी, सावित्री बाई फुले, महिला शिक्षा में अग्रणी थी और उन्होंने उनकी सामाजिक सुधार पहल में भूमिका निभाय, फुले समाज में ब्राहमनवादी वर्चस्व के आलोचक थे और उन्होंने शिक्षा और सामाजिक सुधार के माध्यम से निचली, जातियों के सशक्तिकरन का आवान किया, उन्होंने तर्प दिया कि ब्राहमनोंने अपनी सामाजिक और आर्थिक इस्ठता बनाए रखने के लिए धार में ग्रंधों का इस्तेमाल किया, जोतिरा फुले के विचारों और सक्रियता ने भारत में भविशे के सामाजिक सुधार आंदोलनों के लिए आधार तैयार किया, उन्होंने बियार अमबेट कर जैसे नेताओं को प्रेरित किया, जिन के प्रयासों ने बाद के सामाजिक आंदोलनों के लिए आधार तैयार किया और सामाजिक न्याय, समानता और मानविय गरिमा के लिए व्यापक संघर्ष में योगदान दिया, समावेशी और समतावादी समाज का फुले का दृष्टिकों सामाजिक सुधार और पर समकालीन चर्चा में प्रासंगिक बना हुआ है। ज्योतिबा फुले की विरासत उन लोगों के दिलों में जीवित है जो अधिक न्यायपूर्ण और न्यायसंगत दुनिया के लिए प्रयास करना जारी रखते हैं। इस शुब दिन पर हम दूरदर्शी समाज सुधारक और समानता के प्रनेता ज्योतिबा फुले को शद्धान जली अर्पित करते हैं। शिक्षा और सामाजिक न्याय के लिए ज्योतिबा फुले की निरंतर वकालत हमें प्रेरित और मार्ग दर्शन करती रहती है। धन्यवाद। यदि आप हमारी मेहनत की सराहना करते हैं तो क रुपया इस पोस्ट को लाइक और शियर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें